हेलो दोस्तों, CT Academic के YouTube चानल में आपका सौगत है, तो देखते हैं कि Nifty और Bank Nifty में कल जो हमने मार्केट में का analysis क्या था, उसके according आज क्या मार्केट में हमारा performance रहा, और most important चीज, जब आज मार्केट यहाँ पे 25-24 को close हुआ है, तो कल 25 का, जो monthly expire यह, उस दिन का हमारा क्या planning र में पूरे बात करेंगे, तो वीडियो लास तक देखना है, और चैनल अगर अभी तक subscribe नहीं किया है, तो चैनल जरू subscribe करेंगे, तो देखते हैं कि कल जो हमने बात किया था, जब 23 को मार्केट यहाँ पे close हुआ था, तो 24 के लिए हमारा planning क्या था, उसमें हमने मार्केट में कैसे काम क्या, वो दो मिंट में मैं आपको दिखाता हूँ, और फिर वापिस 24 के बाद, वापे कल अगर मार्केट में हमें काम करना है, तो उसके लिए क्या करना है, तो यह अपने website पे मैं आया हूँ, cityacademy.co.in, यह अपना website है, website पे आने के बाद जसमें login पे click करता हूँ, तो मेरा सिस्टम में यहाँ पे login कर लूँगा, जिस पे मैं analysis करता हूँ, analysis कर क्या था हमारा सपोजर, तो निप्टी अगस का जो 24 के लिए देखो, 23 तरीका date लिया था, और कल का recording भी अगर आप देखेंगे, तो आपको सामने दिखेगा, कि मैंने बताया था कि 17,499 से लेके 17,541, इसके बीच में कहीं पे मार्केट मिल जाए, खरीदेंगे, मार्केट उपर रहेगा, तो पुल बैक पॉइंट तक आपको ट्रेड मिलता है, यह तो 17,499 तो 17,508, यह range तो ही है बाइंग करने का, लेकिन कभी-कभी मार्केट ग्याप अप होता है, तो उसके बाद रि बाइंग करना है, ट्रेड लेना था, बाइंग में, और अगर मार्केट 450 के नीचे चला जाता है, तो डाउन ट्रेंड में जाएंगे, यह हमने कला, आपको जो एक्स वीडियो बताया था, कल की रेकॉर्डिंग में, यह लेवल था, और आज जब लाइओ मार्केट में हमने निकाल भी लिए आता, आपको दिया भी था, लेकिन जब मार्केट ओपन हुआ, नो बच के 25 मिनट को जब मार्केट चल रहा है, लायो मार्केट है, तो मार्केट जब वहाँ से पहले नीचे गिर रहा है, जब आप देखेंगे, पहले 15-20 मिनट का मार्केट का मुमेंट आपको पता चलेगा, यह निप्टी का है, तो मार्केट ऊपर से नीचे आ रहा है, यह रेड कैंडल दिखा रहा है, तो इसमें खरीदने के लिए मैं बोल रहा हूँ, और यही सब से लोग बड़ा ट्रैप कर जाते, क्या होता है कि यह इतना मार्केट नीचे गिर रहा है, तो यहाँ पर थोड़े सा पुल बैक, पहले बाद तो यहाँ पर सब लोग यह जो रैली आया, इसमें तो हम सब कुटकी करते हैं, क्योंकि दो दिन से सेल था, तो यहाँ पर टॉपलोस भी जाता है, तो भी बहुत से लोग ऐसे करते कि नहीं नहीं, टॉपलोस जादा लग रहे थे, लेकिन जब यह कैंडल के बाद मार्केट ने ट्रेंडर चेंज कर दिया, तभी इसके बाद यह नीचे जो आ रहा है, यह खरिदने का चांस है, खरिदने का मौका, यही में कल का रेकॉर्डिंग में आपको एक्स्प्रिंग क्या है, कि 17,498 जब यह 495 का लोग कर यहाँ पर मार्केट यह रेंज में आएगा, यह दस बारा रुपे का रेंज रहेगा, यहाँ पर मार्केट आएगा, तो मार्केट में जोर से बाइंग आएगा, और फिर मार्केट को उपर लेके जाएगा, तो वो अंडर्स्टेंडिंग करना जरूरी रहे था, जिसे हम तो पहले बात तो लेवल अंडेस्टैंड नहीं होता है या तो दिमाग हमारा बार्टी नहीं करते हैं क्या रहे कैसे हो सकता है इतना नीचे आएगा फिर हम खरीदेंगे क्या तो आपको यह समझना क्या है कि मार्केट जब यहाँ प्रक्रीदेंगे तो यह क्या हुआ कि एक suddenly market में movement आया हुआ है लेकिन जब वह आपीस follow buying नहीं आएगा तो market में pullback आएगा और market का real जहां से threshold generate होता है market में वो level क्या है तो say 38,618 था तो यहाँ पे देखो 622 का market ने low किया हुआ है और जब यह market उपर से जब नीचे आया और जैसे यह buying range में market आय और हमने maximum रिंद दया था 745 तो यह range में जब भी market आयेगा तो market में buying का threshold आएगा अगर नहीं आया तो फिर market trend change करेगा और trend change का confirmation कब मिलेगा अगर 38,474 अगर market successfully downside में break कर देता है तो ही market नीचे जाएगा यह चीज कल की recording में हमने explain किया था और आप आज देख सकते हैं suppose that कि द market close हुआ तो यहाद तक market रहा है अभी suppose जब तक यह candle यह last का आदे एक गंटे का market में moment नहीं हुआ है तब तक क्या हो रहा है public को कि देखो यहाँ पर गया थोड़ा उपर गया वापी इस दो तीन गंटा market नीचे था तो इसमें तो बहुत से लोग trap में आ गए थे तो आपको हमेशा focus करना है कि यह range है जिसे lieu market में हमने क्या काम क्या देखो निप्टी के लिए range में buy करो जब तक 450 के नीचे नहीं जाएगा तब तक आज के लिए short sale नहीं करना है और target क्या रहेगा यह दोनों target रहेंगे 38,618 से लेके 744 यह range में कहीं पर भी market मिल जाए मैं buy करूंगा और जब तक 38,474 के नीचे market निकलता नहीं है तब तक आज मैं बैंक रिप्ट में buy करने का नहीं सूचूंगा तो जोब आप यहाँ पर देखेंगे इसके बाद आप market यह नीचे भी आ रहा है तो buying जून में आ यही पर क्यों यह यहां पर तो पहले पुब्लिक ने buying किया होगा ना उसके बाद market उपर गया है उनको के इससे पता चलता है कि यहां पर यह market नीचे आ रहा है यह सिफ फुल बैक है और यह मौका है market में खरीदने का और range अगर आपके पास advance में रहेगा तो आप भी वह ची और यही चीज मैंने कल आपको explaining क्या था अगर market यह range में आता है तो हम call buy करेंगे 17,500 या तो 17,600 का call buy कर सकते 500 का buy करेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा और वह इससे market अगर यहां पर आता है तो 38,700 का जो call रहेगा उसको खरीदना है यह हमने बोला था तो जब यहां पर आप खरीदेंगे 38,700 का तो वहां से market बहुत उपर गया होगा और आप यहां पर देख सकते हो index option में जो यही चीज किया था वही चीज में आपको यहां पर वापीस करूंगा यह देखो 38,700 का जो call था 180 to 200 एकस वासी तो दोस्तों की बीच में खरीदना था या तो सिता मार्केट जो भी टाइम पर यह रेंज में चल रहा है अपना अपने बाइंग रेंज में आ रहा है फ्यूचर का तो आपको उस टाइम पर जो प्रीम मिल रहा है वहां पर भी खरी सकते हो जैसे यहाँ पर देखेंगे तो 180 to 200 की बीच में खरीदा 130 का टॉप्रोस लगा के रखाता और वहां से 300-410 का टार्गेट था और आप यहाँ पर देखेंगे सब्सक्राइट 17,000 38,700 का जो call और कल में आपको यही चीज यहाँ पर लगा के भी दिखा था 38,700 का call यहा अपीस मार्केट उपर गया और लगबक 46 तक उपर गया है इसी का मतलब क्या है कि मार्केट में अगर आपको ट्रेंड पता रहेगा तो आप ऑप्शन में भी सक्सेस्पुली बहुत बढ़िया काम कर सकते हो तो क्योंकि क्या होता है एंट्री करते हैं 10.5.50.100 लेकि नहीं क कोशिश करते हो तो कभी लाइप में आउप्शन में भी ट्रेडिंग करके पैसा नहीं कमा सकते हो अगर कमाना है तो पहले पता करना पड़ेगा कि आज कुछ भी हो जाए कॉल को ही खरिद दूंगा आज हो जाए तो आज पुट में मतलब पहले ट्रेंड पता करेंगे और उसके बाद फिर आप टार्गेट करेंगे तो होता है कि जब नीचे गिरता है तो हम कॉल नहीं खरिदते हैं और जब उपर बढ़ जाता है प्राइस तो हम बोलता है नीचे आ लेने का चाहिए था लेकिन उपर आने के बाद तो हर किसी को पता चलता है कि नीचे लेना था लेकिन जब नीचे आ रहा है तब अभी लेना है कि ने लेना ये पता चलना सही है, अगर ये पता कर सकते हो तो market में profit है, बाकिस सब चीजे बहुत लोग करते हैं, कोशिश करते हैं, तो वही चीज आपको मैं यहाँ पे explain करता हूँ, कि अगर suppose आपको ये range में market मिलता है, तो जब तक ये range के नीचे market नहीं जाता है, तब तक call को खरीदना ये है, और अगर ये sell range में market चला जाएगा, तो ही put का सोचना है, तब तक put को देखना भी नहीं है, ये process करेंगे, तो अपने आप मुझे लगता है कि आज कल का recording में ने दिया था, वो जिसने देखा होगा, follow क् अच्छे से profit भी कमाया होगा, तो comment में जरूर मेंशन करेंगे, और अभी important चीज कि कल के ले क्या करना है, कल के लिए हमारे लिए planning क्या रहेगा, सपोज है, तो कल का निप्टी का level में क्या निकाल रहा हो, मैं बोल रहा हो, कि 24 का imminent date लिया हुआ है, 25 सारी के लिए market में क्या क करना है, तो 17,500, 572 से लेके 17,610 पकड़ लेते हैं, 610, तो 532 से लेके 601, 17,572, 17,610, ये range में कल वापिस market में buying आएगा, और कल अगर market 17,528 से लेके 490, ये range को अगर downside में break कर देता है, नीचे market जाएगा, तो ही फिर market में downtrend आएगा, तब तक market में uptrend रहेगा, ये मैं अगस रिजबल रहा हूँ, कल उसका एक्स पर ये, लास्त तक वापर उसमें रूपनी के कोशिश करेंगे, और उसमें निकलेंगा, अभी trend continue है, अगर market 528 के नीचे अगर कल खुलता है, तो जो option में काम करना चाहता है, जिनको कल option में काम करना है, और buying करके trade करना, जिनको right करके, sell करके करना है, तो एक्स परी की, कल का एक्स परी तो कली उसमें, आप right करेंगे, sell करेंगे, तो चलेगा, लेकिन जब आपको buy करना होता है, तो आपके पास time जादा होना चाहिए, जिस 17,600 का जो call रहेगा उसमें काम करना है लेकिन 25 के इसमें नहीं करेंगे जो next Thursday का जो experience रहेगा दो तरीका सपोजार उसमें हमें काम करना रहेगा यह प्रोसेस वैसे सपोजार यहापे अगर मार्केट डाउन ट्रेन में जला जाता है तो 17,500 के पूट में काम करना है पूट को खरीदना है लेकिन 25 अधस्ट वाले पूट में मत काम करो सिधा next September contract में जो पहला सीरीज रहेगा उसमें काम करना है तो यह हो गए हमारा निप्ती का कॉन सा कॉल लेना है कॉन सा पूट लेना है जब मार्केट यह राइंच में आ जाएगा तो आपको कॉल खरीदना है यह प्रोसेस कल के लिए हमारा निप्ती के लिए हो गया है अभी सपोज से एकbad आपको बैंक निटी के करना है तो विडिक का कल का कैल्कुलिष्ञ क्या हमारा एंदेट लिया हुआ और जिस सरी का कैलकूलिशन करना है, तो 38,776 से लेके 38,883, कल का बाइंग जोन रहेगा मार्केट, यह रेंग में मार्केट आएगा, तो वापीस मार्केट को उपर लेके जाएगा, और वहाँ से फिर मार्केट उपर जाएगा, तो हम क्या करेंगी, जब भी यह रेंग में मिलता करेंगे, या तो 38,000, या पर अगर मार्केट से 654 से लेके 547, इसके बीच में, इसके नीचे मार्केट चला जाता है, तो फिर हम मार्केट में पोट खरी जाएगे, 38,600 के पुट में कल के लिए हमें काम करना रहेगा, फिर तो यह प्रोसेस, लेकिन सिरीज 25 अगस्ट में मत काम करेंगे, क्योंकि हम बाइइंग करना चाहते हैं, तो मार्केट में उस दिन क्या का पर क्लोजिंग और उसका टाइम डिके बहुत आएगा, तो हमें कल जब एक्सपर यह तो 25 अगस्ट में काम नहीं करना है, हम सिधा काम करेंगे, नेक्स सिरीज में, इतना दिमाग में रखेंगे तो यह बैंक कर ले वरेगा, यहां पर मार्केट आता है, तो भाय करेंगे, और यह रेंज में मार्केट आएगा तो शौट अच्छह करेंगे, तो यह पर और यहां पर गारेंगे, श्ट्टिन करेंगे, और निप्टी में भी अगर बात करेंगे यहां पर देखेंगे तो कई किसी को सेटप भी नहीं बनता है लेकिन हमने बॉटम पर यहां पर हमें खरीजनों क्यों मिल रहा है तो इसके वज़े से लगबक सो पॉइंट एक सो दिस पॉइंट हमें मिनिमम आज के देट में भी प् सब्सक्राइब किया है तो चैनल जरू सब्सक्राइब करेंगे और यह जो लाइव मार्केट पर में जो कंटिनुसली अफडेट करता हूँ यह ग्रूप में भी अगर आपको एड होना है तो आप इसमें भी आड हो सकते हो इसके लिए डिस्क्रिप्शन में कॉंटेक्ट न तो वीडियो को लाइक जरूर करना है तैंक यू सो मच